अखिर है विरेटS वेलकुम तू फिटनससतलो सब्रक्रावेट, मैंने रिसेंटली एक विडियो डाला था कीटो डाइट पर होता है क्या खाना चाहिए slici rookie to diet में क्या ammo होता है तो उसпे एक व्ययोर का Bye clinical. आये था कि क्या हम high carb diet को follow करते हुए भी weight loss कर सकते हैं so friends इस पर मैंने वीडियो पहले मैं बना चुका हूँ बट साय वो direct video नहीं था तो इसलिए मैं इस चीज़ को मैं फिर से explain करना चाहता हूँ कि weight loss के लिए calorie deficit होना चाहिए आपका total calorie expenditure जादा होना चाहिए total calorie intake से उसी case में weight loss होता है अब जो total calorie intake है वो कहां से आ रहा है इससे कोई फरक नहीं परता for an example आपका calorie expenditure 2000 calorie का है और आप 1500 calorie का intake करना चाहते हैं weight loss के लिए so 1500 calories पूरा का पूरा काप से आ रहा हो तो भी आपका weight loss होगा but समझना क्या है weight क्या होता है weight होता है आपका lean body mass plus fat lean body mass क्या होता है आपका muscle mass body water and bones यह होता है lean body mass plus fat यह सब चीजें मिलकर बनाता है आपका weight और जब हम weight loss की बात करते हैं तो हमें fat को lose करना होता है ना कि lean body mass को और lean body mass में भी muscle is more important ठीक है तो जब आप carbohydrate का intake करके fat loss या weight loss करने की कोशिश करेंगे तो उस case में muscle loss भी होगा और जब muscle loss होगा तो future में weight gain की संभावना बढ़ जाएगी क्यों? क्योंकि muscles से आपका metabolic rate maintain होता है जितना अच्छा आपका muscles होगा उतना अच्छा आपका metabolic rate होगा और जब आप high carb diet से weight loss करने की कोशिश करेंगे तो आपका muscle माज जाएगा fat भी जाएगा बट muscles भी चला जाएगा ठीक है? इससे आपका metabolic rate slow होगा और future में जब आप अपना target अच्छीव कर लेंगे उसके बाद जब आप पुराने diet पे जाएगे तो आपका weight loss और तेजी से, sorry weight gain और तेजी से होने लगेगा तो आपको अपने diet में protein और fat का intake ज़रूर रखना चाहिए इससे क्या होगा? आपका जो lean body mass है, आपका जो muscles है, वो protected रहेगा ठीक है? और आपका जो weight loss होगा, वो 80-90% fat से होगा और जब आप इस तरह का weight loss करते हैं, तो वो healthy weight loss होता है, sustainable होता है जो आप लंबे समय तक maintain कर सकते हैं So friends, मैं फिर से आपको एक break up देना चाहता हूँ, कि एक healthy weight loss में 25-30% का protein होना चाहिए 15-20% का fat होना चाहिए, और बाकी जो बचा है, वो आप carb से intake कर सकते हैं इससे आपको एक healthy weight loss अचीव होगा So I hope कि आपको ये अब समझ में आ रहा हो कि macros का break up कैसे होना चाहिए, एक healthy weight loss के लिए Thank you so much for watching my videos, also अगर आप मेरे workout videos देखना चाहते हैं, तो मुझे Instagram पे जरूर follow करें Thank you so much for watching, bye bye